हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हो आप सब? तो जी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि dandruff की समस्या अगर आपको हो गई है तो आपने किस तरह से उसको ख़त्म करना है। देखिए, जो ये रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ और सिर्फ तीन ही चीज़ों का हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे जो कि आपके घर में बहुत ही ईजिली अवेलेबल होती हैं। रेमेडी को बनाने से पहले चलिए जान लेते हैं कि किस तरह से आपको यूज़ करना है इसे। तो इसे आपको अपनी सिर्फ scalp पे ही यूज़ करना है और आप चाहें तो अपनी लेंथ में भी यूज़ कर सकते हो। इससे आपके बालों को कोई नुकसान नहीं होता है, सिल्की शाइनी आपके बाल बनते हैं। अगर hair fall की प्रॉब्लम होती है तो वो भी काफ़ी हद तक आपकी ख़त्म हो जाती है। तो आपको इसे देखिए यूज़ करना है, जैसे कि आप देख ही रहे हो अच्छी तरह से फिंगर टिप्स की हेल्प से आप इसे बालों में लगाइए और ओवरनाइट आप इसे रख सकते हो। ओवरनाइट नहीं रखना है तो आप सिर्फ एक घंटा आप इसे रख लीजिए, मतलब मिनिमम एक घंटा तो आपको रखना ही है। उसके बाद फिर कोई भी अच्छे से शैम्पू से अपने बालों को धो लीजिए। तो चलिए जान लेते हैं बनानी कैसे है ये रेमेडी। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और एक चम्मच ले ली है। अब मैंने लिया है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल जो है आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, जो भी आपके घर में मतलब इजीली अवेलेबल है और हर घर में आपको कोकोनट ऑयल भी मिल ही जाता है। अगर नहीं भी है तो आपको रखना ज़रूर चाहिए क्योंकि आपकी बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो ये देख सकते हो आपकी एक चम्मच भर के मैंने ये कोकोनट ऑयल ले लिया है। आप अपनी, अगर आपने लेंथ में भी लगाना है तो अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, मुझे सिर्फ scalp में ही यूज़ करना है तो बस मैंने ये एक ही चम्मच ली है। इसके बाद बात करते हैं दूसरा इंग्रेडिएंट, ये है नींबू। नींबू भी हर घर में बहुत ईजिली मिल जाता है। नींबू में सिट्रिक एसिड प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं जो कि आपकी अगर dandruff वाली समस्या है ना तो उसको जड़ से ख़त्म कर देती है। तो नींबू आपको ज़रूर से ज़रूर ऐड करना है क्योंकि बिना नींबू के आपका dandruff जो है ख़त्म होने वाला नहीं है। तो ये देखिए आप देख सकते हो कि लगभग आधे से थोड़ा ज़्यादा, मतलब एक चम्मच के करीब हमने ये नींबू का रस भी ले लिया है। अब बात करते हैं तीसरी चीज़, तो ये है एलोवेरा जेल। अगर आपके पास इस तरह का मतलब रेडीमेड एलोवेरा जेल आप पसंद नहीं करते हो, नहीं है आपके घर में, तो जो आप अगर आपके पास खुद का प्लांट है तो वहाँ से निकालिए, वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा और बहुत ही अच्छे से काम करेगा। और अगर नहीं है तो आप कोई से भी ब्रांड का यहाँ पे एलोवेरा जेल भी इस्तेमाल कर सकते हो। तीनों चीज़ों को करेंगे अब हम अच्छी तरह से मिक्स, ताकि मतलब ये अच्छी तरह से मिक्सअप हो जाए, लगाने में हमारे लिए ईजी हो जाए। एलोवेरा जेल करने से एक तो इसका एक अच्छा सा गाढ़ा जैसा पेस्ट भी बन जाएगा जिसे आप इजीली लगा पाओगे, और दूसरा कि एलोवेरा अगेन हमारे बालों के लिए मतलब बहुत वरदान है एक तरह से। तो ये भी हमारे बालों को सिल्की शाइनी बनाता है, झड़ने की बालों की समस्या है उसको ख़त्म करता है। तो बस अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हमारा ये जो पैक है ये बन के रेडी हो चुका है। तो बस देरी किस बात की है, अब आप इसे लीजिए और फिंगर टिप्स की हेल्प से scalp में अच्छी तरह से मसाज कीजिए। एक हफ्ते के अंदर ही आपको जो अपना ये dandruff है ना ख़त्म होता हुआ नज़र आ जाएगा। अच्छे रिजल्ट के लिए आपको हफ्ते में इसे तीन बार यूज़ करना है। और इसके अलावा भी कोई और क्वेरी हो आपकी, कोई क्वेश्चन हो पूछना चाहें तो इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ब्लॉग चैनल पे जाना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, thank you.